नमस्कार, Currency Morning Concord में आपका स्वागत है, आज 15 मईई, कल के सेशन में हमने Currency को एक सीमी डायरे में ट्रेड करते वे देखा, नोड़ाउग जब से हमने देखा है कि COVID-19 के चलते स्टिमिलेशन की जो गोस्टना हुई है, उसके बावजूद रुपए में तेजी नहीं दिखाई दे रही है, जो कईना कई संकेत देता है कि इंटरनेशनल और डोमेस्टिक फेक्टर अभी भी COVID-19 को लेकर कंसंध है, कल हमने यूजडी आयनार में करीबन 0.33% की तेजी आते इंटरनेशनल में हमने देखा कि फेट चेर्मेन ने जिदन से नेगेटिव इंटरस रेट को नका रहा है, उसके बाद डॉलर इंडेक्स में जो जम पाया, जिसके चलते हमने एरो और पाउंड दोनों में ही गिरावट आते वी देखी, एरो में कल हमने आदे परसंड की गि जिपी आयनर बंद होता हुआ दिखाई दिया, आगे का भी आउक्टिक थोड़ा विकी दिखाई देता है, जबकि जिपी आयनर में हमने एक उछाल आते वी देखा, सेफ एवेंट बाइंड, गोल्ड और येंड, दोनों में ही हमने बंद ही देखा, हमने देखा कि की अगर बात करें तो आज करंसी में हम एक साइड़ प्राइग मोमेंटम देख सकते हैं इनिशले, सबसे पहले अगर हम फ्राइडे फेक्टर की बात करें, मिंज डेटा पॉइंड की अगर बात करें, तो आज यूएस से को डिटेल सेल्स, डिटेल सेल्स और profit booking दिखनी मिलती है coming back on rupees side अगर रुपे की बात की जाए तो पिछले दो-तिन session में हमने देखा है कि 75-70 का level तोड़नी पा रहा है तो आज के लिए काफी important resistant जो रहेगा वो 75-70 का level है यह level तोड़ने पर आप फिर से 76-20 तक का level दिखा सकते हैं आज की opening की अगर बात करें तो करीबन 75-45-50 के बीच में opening हो सकती है इस opening में हमें देखकर buying करके चलना चाहिए धन्यवाद